नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत शबागत है दोसों आप शबी को बता दें कि आने वाले दो दिनों का शमय आप शबी की जुनकाल में बहुत ही बड़े महत्पुन बदलाव लेकर आने वाले हैं जे दोसों एक तरफ जहां आपकी किश्मत बदलेगी वह दोसों दूसरी तरफ जो दुश्मन आपको परिशान क्या करते थी जो दुश्मन आपके रास्तों पर काटे खड़ा करते थी दोसों यश में उनकी जो बूरी आदत है उनकी भांशे के फंदा गली लटकेगी जिया दूसों एक परकार्श के कहें कि आपकी जुनकाल से अब दुश् जो भी दुश्मन है आप शबी की जुनकाल से हटेंगे और दूस्वों ये शबी कारे बगवान भोलेनात और शन्दीप करने वाले हैं आप शबी की जुनकाल में आने वाली दो दूनों के अंदर गरहों की भी बहुती परबल शमावने बन रही है कि आपको यथा शमबाव लाब की प्राप्ति होंगी हाजजीर दोस्वों और आप इस लाब के घोचर में अगर आप इसे लाब के इस्तित्ती में एक दू कारे को करने से बच जाएंगे एक दो चित्रों में गर आप शावधन रहेंगे तो दोसों आप शिवी को बता दे कि जीवन के शबसे बड़े महत्पुन वस्तु को अपराप्त करने वाले हैं कि दोसों दो दिनों का शमय आप शिवी के जीवन काल के लिए शबसे बड़े अच्छे शमय शावध होंगे याश में गरहों की इस्तिती बहुत ही अच्छी बन रही है याश में गरहों की इस्तिती दर्सा रही है कि आपकी जुनकाल में शाथ बड़े नए शुपसमचार आपको दिलाने वाले हैं जिया दोसों, और यह शुमी, आप शिव की जुनकाल में, एक यह कुछ कबरी होगी, कि आपकी शत्रीव करनाश होगा, और भी दोस्तों, आप शिव की जुनकाल में कौन-कौनशी बड़े कुछ कबरियां मिलने वाली है, इन शबी के लिए आपको कुछ विजेस बातों के अ लिए निदेब जय भोलिनात लिख दे भगवान भोलिनात और श्रीद्येप काशी में शिर्वाद आप शिवी को प्राप्त होगा जी आदोसों तो आए दोसुं बात करते हैं शुरुआत करते हैं भगवान और श्रीकिष्ण की एक बहुत यच्छे ग्यान से दोस्तों भगवान श्रीकिष्ण कहते हैं कि बोलने का रह से जानो थोड़ा बोलना बुद्ध्य मिद्धा का लक्षर है शंसार की अनेक उलजरों में शुरुक्चित रहने के लिए अपने जिवा को वश में रखना थी उत्तम शाधन है मिठा वचन श्रहत के शमान होता है जो आत्मा को प्रशनता और शरीर को स्वास्त परदान करता है बद्धुमान शोच कर बोलता है और मुष्क बोल कर सोचता है बोलने से पहले तो शब्द हमारे अदिन होते हैं पर बोलने के बाद आप उनकी अदिन हो जाते हैं हमारी भाशा में अमर käyt भी भरा है और विश भी चाहिज जो निकालो अम्रिद निकालोगे तो शुखी रहोगे और विश निकालोगे तो दुखी रहोगे मिठा बोलने वाले की संगत के शभी अभिलाशी होते है वह जहां जाता है आदर पाता है तो दोस्तों भगवान श्रीकिशन का यहां ग्यान अगर आपको शर्चा लगा हूँ शमझ मैं आई हो तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें और इनके लिए कमेंट बॉक्ष मिलिक दें जय श्रीकिशना राधी राधी तो आई दोस्तों से के शार बात करतें कि आने वाले दो दूनों के अंदर गरों की बिदलती चाल आपके घर की महल में पारिजुन में आपके परतेक चत्र में कौन-कौन से बड़ी बदलाव करने वाले हैं दोस्तों ये शमझ में जीवन की प्रती आपका शकात्मक दिश्टी कौन बना रहेगा आपका रहनशन तदा बोलजाल का तरीका जो है शबी लोगों का ध्यान आपके तरफ आकरशित करेगा घर में भी कोई शुब मंगलिक कारे शंपन होने जैसी यो जनाई बनेंगी विद्यार्थियों को अपने किसी प्रजेक्ट में शफलदा भी प्राप्त होगा इसको प्राहन दोस्तों यह श्मे अगर आपकी सावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यह श्मे भूमे की खरेट परोग्त करते श्मे पेपर्स की अच्छी तरह से जांज परताल आवश करें किसी भी काम में जल्दबाजी ना करें नकात्मक प्रविडिती के लोगों से दूरी बना कर रखें दोस्तों उनके विजश्य आपके मान शोमान पर आचा सकती है तो इन बातों पर आपको यह श्मे गौर करना चाहिए और इसको प्राहन दोस्ते को दूखी कर रहा है तो दोस्तों फिलार यह में अपने मार्क पर अकेले चलने के लिए ही मन को त्यार रखें इसको प्रांदों से यह में आपके लिए दोस्तों आपको बदा दें कि दिन चरिया में कुछ और परताशित बदलाव भी महसूस करेंगे आप हर प्रस्तिती का मुकावला हिम्मत वो फिर शहां से करेंगे खास दोर पर मैलाओं के लिए जो समय हैं बहुत थी शुकूर मरा शाबिद होगा नई उजनाय बनेंगी और परस्तियां लावदाय रहेंगी इसको प्रांद यह शुमे किसी नईदिकी शमदों से बिबात की स्तिती भी उत्पन हो शक्ती है इसलिए संयम रखें अपनी शमता से अधिक काम करने से आप बचें यह शुमी नकासर आपके स्वास पर पढ़ सकता है दोस्तों काम के बीच बीच में अराम भी लेना आपके लिए उचित होगा पुरानी नकार्दों बातों को याद ना करें वर्तमान में रहक कर आपको अपने कारियों को करें इसको प्राणतों से यह शुमी फिलाल आप वक्त के वल पस्तिती और खुद का अवलुकन करने में ही बर्वात करें जिन बातों में बदलाव लाने की आवश्रता है उन बातों पर काम करना यह में अत्यांत आवश्व होगा आपको बदा कि अपने वक्त को बरवाद ना करते हुए अपने लक्षियों को प्राप्ट करने की यह में आप कोसेज गरते रहें आपको वरसी एक अच्छी सपलता प्राप्त होगी इसको प्राणतों से यह में गरस्तिती पुरुंत अनुकूल है यह में अध्यात्म और अध्यान सब्सक्राइब कोई सुब्सवजना भी मिलेगी शमाजिक तता राइनितिक कारी में अपना वच्छसव बढ़ाने से समय आपका उत्तम होगा इसको प्राणतों से यह में संतान की पढ़ाई से समय चिंता रहेगी अजनेवी लोगों पर भरुशा ना करें ध्यान रखें कि आलस होगा फिर बहुत अधिक सोच जार करने से ही शमय वर्थ हो सकता है तो दोस्तों इनसे बचें इससे आपके कार्चमता भी प्रवाईद होगी इसको प्राणतों से यह में नई लोगों के शाथ जान पहचान बढ़ाते शमय सदकता रखने की भी आवशकता होगी गलत बक्तियों का शाथ परचे होना आपके लिए मांश्रिक और फिर आर्थिक रूप से नुक्षा दैग होगा आपको बता दें कि यह शमय अपनी भावनों पर कावू रखना आपको शिखना होगा इसको प्राणतों से यह शमय में आपके लिए जोसे महोंगे दोस्तों आपक को लाव होगा आपको बता दें कि पिछले कुछ शमय से चल रही अस्तोय जिंतरिया से आपको रहत मिलेगी इसको प्राणतों किसी वीपरकार की यात्रा करने से परहेज करें कुछ विरोधी आपके लिए विपरित प्रस्तुतियों बनारस बना सकती है इसलिए दोस्तों य में घर के किसी सदस्के स्वात को लेकर चिंता भी रह सकती है इसको प्राणतों से यह में आपके लिए समयोंगी दोस्तों आपको वदा दें कि आपका दिकतर वक्त परिवार की लोग और व्यक्तिकत रिलेस्ट्सिप को ठीक करने में ही वहितित हो शकता है आपको वज़श से आपको मर्सिक शमधन तो प्राप्त होगा लेकिन किं रिष्टों पर आपको कितना दिःवर रहना है दोस्तों और कितना ध्यान देना है इस बात को यह में समयने की भी आउशकता होंगी इसको प्रांदों से यह मेंगर आपकी केरियर को लेकर बात के नर्थात आपके वयशाय की तो दोस्तों यह में वयशाय गतिदियों घर परी रहकर सुजरूर से किनलित करते जाएंगे फोन और संपरकों के माध्यम से सब वयश्ता हो जाएंगी आपको बदा दें सेर्स आदी में निविश करने का उत्तम श्रम्य होगा प्रंतु उसके बारे में उचित जानकारी अवशे लेले इसको प्रांदों से यह श्रम्य आपके केरियर के लिए जोज़म होंगे आपको बदा दें कि दोस पहल वें उनमें भी शुदा राएंगी इसको प्रांदों से यह श्रम्य आपके के लिए जो से मोंगे आपके ववयशाय करी जो समयंगे आपको बदा दें कि दोस्ते यह में आर्थिक मामलों में कुछ मनन वा पिर चिंतन करने की भी जरूत होंगी ववयशाय में कर पर ना जो समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि कार चितर में आपका प्रभाव का वह पिर दवद्वा बना रहेगा नए और भी आपको मिलेंगे अपनी उच्टनाव को गुपत रखें इस बात पर आपको यह में गोर करना चाहिए तथा अपने काम की क्वैलिटी को भी और दोस्तोंसरों अगर आपको लब लाइव को लगर बात करें प्रेम शमंदो में प्रगड़ता आने वाली है तुथा विवाट के योग भी बन रहे इसको 720 आपका गड़ा आपके ज्यूंद के लिएंस पारेवर जीवन के लिए दोस्तों है यहारा वालियो क्लूस्तों आप अच्छा शुमंद रहेगा पतिपद्ने के शुमंदों में मजरता रहेंगी दोनों एक दुसरे के लिए बात वह पिर शुला को अमियत देंगे प्रम्तु वर्थ के प्रेम शुमंदों में अपना शुमेश में नश्ट ना करें यह आपके लिए उच्छित होंगे इसको प्र सब्सक्राइब के लिए आपको बदा दें कि दोस्तों में पारवरिक श्रदुस्यों की बीच उच्छित तालमिल भी रहेगा घर के महाल में शकात्मों गुर्जा व्याप्त होगी प्रतों विवातर शमनों से दुरियां बना कर रखें यह आपके लिए उच्छित होंगे इसको परादो से यह आपके स्वास को लेकर बात करें तो दोस्तोंि सम्हां के आपके हैल्थ के लिए उस परशान करेंगी बादी अच्छित वाँ बीचित भछान खाने से पररिश करें इसको प्रांदो से ये श्रमे आपके स्वास के लिए समय होगे दोस्तों आपको बदा दें चाती से समय कुछ परिशानी होगी परंतों यह मौस में बदला को जासे हो सकता है सर्दी से अपना उचीत बचाव रखें इसको प्रांदोस्ते ये शुमे आपके स्वास के लिए शावित होंगे आपको बता दें कि दोस्तों किसी किसी समय ठकान और आत्मबल की कमी महसुल होगी, कुछ श्मे अध्यान और मेट्रेशन पर अवश्वेतित करें, यह आपको शकातम परिड़िनाम देंगे, तो दोस्त को जरूरी ने पर ध्यान देए आपके स्वास के लिए बहतर शावित होंगे और इसके साथ दोस्तों याश्यों में अगर आप शावधनी को रखेंगे तो स्वास आपका उत्तम रहेगा हलकी भुलकी मोश्मी परिशानियां आपको हो सकती है जराशी शावधनी आपको स्वा ट्रकेगी